हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे स्टडी व्यू एजुकेशन चैनल में। आज के डिक्टेशन है हंड्रेड वर्ड पर मिनट की स्पीड पे लिखेंगे। उससे पहले आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि अभी राजस्थान के अंदर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से 100 वर्ड पर मिनट की स्पीड पे न्यू वैकेंसी आ गई है और उसका पूरा वीडियो बना करके हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है और उस वीडियो का जो लिंक है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी और हर प्रकार की क्वेरीज आपकी पूरी करेगी। तो डिक्टेशन स्टार्ट होती है तीन सेकंड बाद। रेडी स्टार्ट। एक सभ्य समाज, संस्था और व्यक्ति की पहचान इससे भी होती है एक कि वह सामान्य व्यवहार में किस तरह की भाषा का इस्तेमाल करता है। विराम। खासकर महिलाओं के बारे में उपयोग किए जाने वाले शब्दों, वाक्यों से उस समाज की मानसिकता का भी पता चलता है। विराम। इस मामले में भारत के अधिकतर समाजों में स्त्री के प्रति बहुत सारे असम्मानजनक शब्द चलन में है। विराम। वही शब्द धीरे धीरे प्रशासनिक और अदालती कामकाज में भी घुसपैठ कर गए हैं। विराम। सर्वोच्च न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश ने ऐसे शब्दों की पहचान की और उन्हें अदालती भाषा से बाहर करने का फैसला किया। विराम। एक टीम बनाकर ऐसे शब्दों की पहचान की गई जो महिलाओं के लिए प्राय समाज में रूढ़ और अपमान सूचक हैं। विराम। उन शब्दों की जगह प्रयुक्त हो सकने वाले शब्दों और वाक्यों के विकल्प भी तलाशे गए और फिर handbook on combating gender stereotype शीर्षक से तीस पन्नों की एक पुस्तिका प्रकाशित की गई। विराम। इसमें उन शब्दों की सूची दी गई है जो अदालती कामकाज में प्रयोग होते रहे हैं। विराम। वे शब्द अदालती फैसलों तक में प्रयुक्त हुए हैं। विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि उन रूढ़ हो चुके शब्दों के बजाय उनके सम्मानजनक विकल्पों का उपयोग किया जाए। विराम। यह पुस्तिका वकीलों और न्यायाधीशों दोनों के लिए है।
पैरा यह पहली बार है जब किसी प्रधान न्यायाधीश का ध्यान अदालती भाषा में घुसपैठ कर चुके स्त्रियों के प्रति इस्तेमाल होने वाले रूढ़ और अपमानसूचक शब्दों की तरफ गया विराम। इस साल महिला दिवस पर उन्होंने इसे लेकर न सिर्फ अफसोस जाहिर किया बल्कि उन शब्दों को हटाने का उपक्रम भी किया विराम। प्रधान न्यायाधीश ने पुस्तिका जारी करते हुए कहा भी कि महिलाएं पुरुष के अधीन नहीं बल्कि संविधान में उन्हें बराबरी का हक है विराम। उनके प्रति किसी भी ऐसे शब्द का उपयोग नहीं होना चाहिए जिससे उनका सम्मान आहत होता हो विराम। इस पहल से निस्संदेह अदालत की भाषा में महिलाओं की सम्मानजनक जगह बनेगी विराम। यह उन तमाम संस्थाओं के लिए भी नज़ीर बनेगी जो बिना सोचे समझे अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल करते हैं विराम। इसका असर बौद्धिक समाज और फिर उसके नीचे समाज पर भी दिखना शुरू होगा विराम। दरअसल शिक्षा का स्तर ऊंचा उठने के बावजूद महिलाओं के प्रति हमारे समाज का नजरिया संकीर्ण है विराम। उन्हें अपमानित करने की मंशा से लोक और शास्त्रीय भाषा में भी बहुत सारे ऐसे शब्द गढ़ लिए गए हैं जिन्हें गाली कहा जा सकता है, मगर इनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे शब्द गढ़े गए हैं जो अपमानजनक हैं और सामान्य कामकाज की भाषा में रूढ़ हो चुके हैं विराम। मसलन बिन ब्याही माँ विराम। सर्वोच्च न्यायालय ने इसकी जगह केवल माँ शब्द का प्रयोग करने का सुझाव दिया है विराम। ऐसे शब्दों की लंबी सूची है। जब शीर्ष संस्थाएं भाषा को लेकर सावधानी बरतना शुरू करती हैं तो उसका प्रभाव नीचे तक पहुंचता है और लोग सामान्य व्यवहार में भी उसे उतारना शुरू कर देते हैं विराम।
उम्मीद बनती है कि लोग अब महिलाओं के प्रति इन रूढ़ शब्दों से परहेज करेंगे। विराम। हमारे समाज में महिलाओं के प्रति लैंगिक भेदभाव के अनेक स्तर हैं, उनमें भाषा भी एक है। विराम। संविधान में महिलाओं और पुरुषों के बीच के भेद को समाप्त करने के लिए समय समय पर कई प्रावधान किए गए, मगर उनके लिए इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को परिष्कृत करने का प्रयास नहीं किया गया था। विराम। अब वह सुनिश्चित हो सका है। विराम। इस तरह सर्वोच्च न्यायालय की ताज़ा पहल महिलाओं के प्रति समुचित भाषा न्याय है। पैरा। पिछला वर्ष वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए कठिन रहा है। विराम। यूरोप में आर्थिक मंदी का दौर चल रहा है। विराम। अधिकांश उभरते बाजारों में विकास की गति बहुत धीमी है। विराम। यह वर्ष भारत के लिए भी कठिन रहा है। विराम। वैश्विक एवं घरेलू दोनों ही कारणों से हमारा विकास प्रभावित हुआ है। विराम। हमें इन दोनों के दुष्प्रभावों का समाधान करना होगा। विराम। मेरी सरकार ने इस स्थिति की ओर ध्यान दिया और निवेश गतिविधियों को पुनर्जीवित करने तथा निवेश वातावरण को सुधारने के लिए पिछले कुछ महीनों के दौरान अनेक उपाय किए हैं। विराम। मेरी सरकार ने हाल ही में एक महत्वपूर्ण पहल की है, जिसके तहत प्रत्यक्ष लाभ अंतरण प्रणाली प्रारंभ की गई है। विराम। इससे सरकार द्वारा दिए जाने वाले लाभों यथा छात्रवृत्ति, पेंशन और मातृत्व लाभ को सीधे लाभार्थियों के खातों में भेजा जा सकेगा। विराम। लाभार्थी अपनी आधार संख्या के माध्यम से इन लाभों को प्राप्त कर सकेंगे। विराम। आने वाले समय में प्रत्यक्ष लाभ अंतरण प्रणाली के अंतर्गत मजदूरी तथा खाद्य पदार्थों एवं एलपीजी पर दी जाने वाली सब्सिडी को भी शामिल किया जाएगा। विराम। इस प्रणाली की सहायता से निधि के रिसाव को कम करने, लाखों लोगों को वित्तीय प्रणाली के अंतर्गत और लाभार्थियों को बेहतर रूप से चिन्हित करने में मदद मिलेगी। विराम। यह विशेष रूप ग्रामीण क्षेत्रों में हमारे निर्धन नागरिकों को लाभ पहुँचाने में आधुनिक प्रौद्योगिकी के उपयोग के क्षेत्र में एक नई दिशा निर्धारक का कार्य करेगी। परंतु प्रत्यक्ष लाभ अंतरण प्रणाली सार्वजनिक सेवाओं का स्थान नहीं लेगी और यह सार्वजनिक वितरण प्रणाली की पूरक होगी। पैरा। माननीय सदस्यगण, पिछले वर्ष में समाप्त हुई ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में सकल घरेलू उत्पाद की औसत वार्षिक वृद्धि दर आठ प्रतिशत थी। विराम। इस योजना का उल्लेखनीय पहलू यह रहा कि इसमें पिछले दशक की तुलना में गरीबी में तेजी से कमी के साथ सामाजिक समावेशिता की दिशा में भी प्रगति हुई है। विराम। राष्ट्रीय विकास परिषद ने हाल ही में बारहवीं पंचवर्षीय योजना का अंगीकार किया है, जिसमें तीव्रतर, अधिक समावेशितापूर्ण और चिरस्थायी विकास पर और अधिक बल दिया गया है। विराम। बारहवीं योजना में यह माना गया है कि विकास के नतीजे हमें तभी प्राप्त होंगे जब हम कठिन निर्णय ले पाएंगे। विराम। इस योजना में केंद्र द्वारा प्रायोजित स्कीमों को समेकित करते हुए इनकी संख्या कम करने और इन्हें अधिक लचीला बनाने का प्रस्ताव है। विराम। इससे राज्यों को नए प्रयोग और नई पहल करने के लिए वांछनीय स्वतंत्रता प्राप्त हो सकेगी। स्टॉप। स्टूडेंट्स, इस डिक्टेशन की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और ऐसी ही और सारी डिक्टेशन पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। Thank you.